2024 के लोकसभा चुनाव में रविदास मेहरोत्रा सपा की तरफ से उम्मीदवार होंगे। नगर पदाधिकारियों की सम्मति से अखिलेश यादव ने ये घोषणा की है। Samajwadi Party Lucknow लोकसभा सीट से प्रत्याशी तय करने वाली पहली पार्टी बन गई है। रविदास मेहरोत्रा को जब पूर्व मुख्यमंत्री ने लोकसभा प्रभारी बनाया, तभी से अटकलों का दौर शुरू हो गया था कि पार्टी इन्हें टिकट देगी। रविदास सपा शासनकाल में भी मंत्री रह चुके हैं और Lucknow मध्य सीट से विधायक हैं। तो Samajwadi Party ने लोकसभा कैंडिडेट की घोषणा कर दी है। रविदास मेहरोत्रा Samajwadi Party के Lucknow से लोकसभा कैंडिडेट होंगे और ऐसे घोषणा करने के बाद Samajwadi Party वो पहली पार्टी बन गई है जो 2024 के लिए Lucknow से अपने कैंडिडेट की घोषणा कर चुकी है। और इसी खबर पर हमारे साथ Lucknow से संवाददाता अनिल पाठक जुड़ चुके हैं। जी अनिल, जिस तरह से Samajwadi Party की तरफ से लोकसभा कैंडिडेट के तौर पर रविदास मेहरोत्रा के नाम की घोषणा कर दी गई है, इसके बाद क्या कुछ माहौल दिखाई दे रहा है, क्या नजर आ रहा है?
बेशक प्रियंका, Lucknow भारतीय जनता पार्टी का गढ़ है और Samajwadi Party ने सबसे पहले रविदास मेहरोत्रा का नाम घोषित करके भाजपा को घेरने की कोशिश की है। रविदास मेहरोत्रा तीन बार के विधायक हैं। पहली बार उन्नीस सौ नवासी में ये विधायक चुने गए थे। जनता के संघर्षों को लेकर के इनकी अलग पहचान है। बावजूद इसके Lucknow भारतीय जनता पार्टी का गढ़ है। अब ऐसे में सवाल ये है कि आखिर Samajwadi Party भाजपा को कितना चुनौती दे पाती है Lucknow में।
जी बिल्कुल, तो Lucknow लोकसभा सीट से Samajwadi Party का जिस तरह से प्रत्याशी की घोषणा हो गई है, यदि बीजेपी की बात करें तो फिलहाल राजनाथ सिंह वहां से सांसद हैं, क्या लगता है आपको कितनी टक्कर दे पाएंगे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का Lucknow सीट पर उन्नीस सौ इक्यानवे से लगातार कब्जा बना आ रहा है। पिछले चौंतीस सालों से यहाँ कमल ही खिल रहा है। रही बात दो हज़ार उन्नीस लोकसभा चुनाव की, तो यहाँ पर राजनाथ सिंह तब भी पौने चार लाख वोट से विजयी हुए थे। हालांकि Samajwadi Party दूसरे नंबर पे थी, लेकिन जिस तरह से Samajwadi Party ने सबसे पहले Lucknow से जमीनी नेता के रूप में पहचान है रविदास मेहरोत्रा की, करीब ढाई सौ बार जेल भी जा चुके हैं जनहित मुद्दों को लेकर के वो। अब ये कोशिश कर रही है Samajwadi Party कि किस तरह से Lucknow से मैसेज दिया जाए आगाज का, लड़ाई का दो हज़ार चौबीस लोकसभा चुनाव का, कि INDIA गठबंधन भारतीय जनता पार्टी को कड़ी चुनौती दे रहा है, वो भी उत्तर प्रदेश की राजधानी Lucknow से।
जी बिल्कुल, अलग-अलग जगहों पर जिस तरह से INDIA गठबंधन में सीटों को लेकर अभी भी खटपट चल रही है, ऐसे में Lucknow से Samajwadi Party ने जिस तरह से प्रत्याशी के नाम की घोषणा कर दी है, क्या इसे INDIA गठबंधन का ही कैंडिडेट माना जाए या आ, आने वाले दिनों में सपा और कांग्रेस में भी सीटों को लेकर खींचतान सामने आ सकता है?
बेशक प्रियंका, धुंध अभी छाई हुई है कांग्रेस और समाजवादी के बीच जो सीट शेयरिंग को लेकर के माथापच्ची चल रही है, मंथन चल रहा है। लेकिन अंदर खाने में एक चर्चा ये भी है कि कांग्रेस ने Lucknow सीट को एक तरह से छोड़ दिया है। तो ऐसे में काफ़ी हद तक रविदास मेहरोत्रा को लेकर के बहुत ज़्यादा संशय की स्थिति नहीं है, लेकिन उत्तर प्रदेश की तमाम सीटों पर अभी भी Samajwadi Party और कांग्रेस में अभी झंझट बना हुआ है।
जी बिल्कुल अनिल, इस तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका।